इसे कहते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका, Digital Amplifier ऑडियो बैंक की ओर से।
हमारा कपलर इसमें कनेक्ट हो गया, ये कनेक्ट हो गया, ये जाके हमारा एंड्रॉयड में कनेक्ट हो जाएगा।
ओके ठीक है, ओके नाइस। एक एंड्रॉयड स्क्रीन में हमने यहाँ फिट कर दिया
ये हमारा बेस ट्यूब के लिए होता है,
बेस ट्यूब बूफर के लिए। क्यों
इसको भी हम कनेक्ट कर देंगे।
तो हमने प्रॉपर ढंग से पैनल फिट कर दिए हैं, अंदर एम को प्रॉपर ढंग से हमने वेलक्रो से सेट कर दिया है।
ਰੰਗੀਨਾ ਚੋਬਰ ਸ਼ਕੀਨਾ ਕੱਪਾਂ ਚ ਲੀਨਾ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਮੀਨਾ ਕਈ ਨਾਰਾਂ ਦੇ ਮੈਸੇਜ ਛੱਡੇ ਕਸੀਨਾ। ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ ਦੇਸੀ ਜੇ ਗੀਤਾ ਟਰੈਪ ਦੀ ਬੀਟਾ ਸਿਰ ਕੱਢ ਕੱਢ ਦੇ ਸਪੀਕਰਾਂ 'ਚ ਵੱਜਦੇ ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ, ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ।
अगर आप भी अपनी कार के अंदर म्यूजिक सिस्टम अपग्रेड करके खुश नहीं है तो आज का ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल सही बोल रहा हूँ, क्योंकि आज मैं अपनी ऑल्टो के अंदर एक नया कॉन्सेप्ट का गैजेट लेके आया हूँ। बात करते तो कुछ टाइम पहले मैंने अपनी कार का म्यूजिक सिस्टम अपग्रेड कराया था, जिसमें मैंने दो JBL के स्पीकर, दो pioneer के स्पीकर और दो हमारे सोनी के स्पीकर लगवाए थे। साथ में एक हमने all in one bass tube amp लगाया था। जिसने व्लॉग देखा है तो भाई आपको पता है, जिसने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा। बाकी बात करें तो जैसे मुझे साउंड चाहिए था वैसा मुझे साउंड नहीं मिला। मुझे लगा जितने अच्छे स्पीकर लगाऊंगा, जितने अच्छे ब्रांड के लगाऊंगा, जितनी क्वान्टिटी बढ़ाऊंगा तो क्या मुझे साउंड अच्छा मिल सकता है। तो थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स अच्छा रहा, बाकी ऑलवेज वही नॉर्मली।
यूजुअली क्या होता है, जब हम हेड यूनिट चेंज करते हैं तो उसमें वो इतना सफिशिएंट आउटपुट नहीं दे पाता कि हमारे कंपोनेंट और कोएक्सियल को अच्छे से ड्राइव कर पाए।
हाँ जी, ओके
और अभी आपकी कार में क्या है, ओरिजिनल हेड यूनिट से, पैनासाउंड के हेड यूनिट से 4-6 स्पीकर आपकी कार में चल रहे हैं।
जी,
ये प्रोडक्ट है audio bank mini amplifier plus DSP है, ये डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर है।
हाँ जी।
ये
बाकी इसका आउटपुट अभी लगाने के बाद सुनेंगे कि क्या रिस्पॉन्स आता है, क्या ये मेरी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कर पाता है या नहीं कर पाता।
360 स्टीरियोस्कोपिक साउंड मिलता है, प्रोफेशनल साउंड मिलेगा, शॉक अब्जॉर्बिंग इफेक्ट मिलेंगे इसके अंदर, पावरफुल इंटेलिजेंट ट्यूनिंग है, सेल्फ ट्यूनिंग है इसके अंदर।
ठीक है, ओके। मतलब कि इस टाइम पे जितने जो 4 चैनल एम्प आते हैं उससे भी अपग्रेड फ्यूचर इसके अंदर मिल रहे हैं। सही कह रहा हूँ ना? बिल्कुल।
एग्जैक्टली।
एक बार आपको इसका ओवरलुक दिखा रहे हैं, आप अच्छे ढंग से व्यू देखेंगे। बाकी ये काफ़ी छोटा सा है, हैंडी लग रहा है और काफ़ी ये भैया साइज़ क्या होने वाला है इसका, मतलब साइज़ कुछ बताएं इसका एक बार।
साइज ऑलमोस्ट रहेगा 2 इंच, आपके स्टीरियो के पीछे ही आ जाएगा।
ओके,
ये अभी हमारा जो देसी भाई की गाड़ी में एंड्रॉयड लगा हुआ था, हम रिमूव करेंगे।
सो आप देखेंगे तो यहाँ पे भाई ने यहाँ फ्रेम निकाल दिया और यहाँ पे देखेंगे तो वायरिंग के हिसाब से अभी यहाँ पे अब धीरज भाई क्या करने वाले हैं कुछ बताएं।
ये एंड्रॉयड का कपलर इसमें कनेक्ट था, ये हमने हटा दिया इसको।
ओके ठीक है।
और अभी हम इसको Digital Amplifier जो था इसको इंस्टॉल करने वाले हैं,
ठीक है। एक अभी एक बार आप कनेक्शन इसके फिट कर दो, क्योंकि ये कपलर टू कपलर वाले कनेक्शंस हैं तो इसमें वायर कटने का तो कोई डर है ही नहीं।
कोई डर नहीं है।
बाकी प्लगिंग प्ले वाला सिस्टम है ये एक तरह से।
ये जाके हमारा कपलर इसमें कनेक्ट हो गया,
ओके ठीक है।
ये कनेक्ट हो गया, ये जाके हमारा एंड्रॉयड में कनेक्ट हो जाएगा।
ओके नाइस। एक एंड्रॉयड स्क्रीन में हमने यहाँ फिट कर दिया, ठीक है।
बस डन।
और भैया एक ये जो हमारे कनेक्शंस हैं ये जो खाली बचे हुए हैं
ये हमारा बेस ट्यूब के लिए होता है,
बेस ट्यूब बूफर के लिए, क्यों?
इसको भी हम कनेक्ट कर देंगे।
ओके सो गाइस आप देखेंगे यहाँ पे आप प्रॉपर ढंग से इसमें इंस्टॉल किया है धीरज भाई ने, तो ज़्यादा कोई काम नहीं है। आप देखेंगे प्लगिंग प्ले है, कनेक्शन आपको करने पड़ते हैं और आपको एंड्रॉयड में भी ये वाला प्लग यहाँ देना पड़ता है, तभी इसके अंदर पावर आती है।
A few moments later.
सो आप देखते हैं गाइस यहाँ पे व्यू, तो यहाँ पे मैं दिखाऊं फ्लैश से तो हमने प्रॉपर ढंग से पैनल फिट कर दिए हैं, अंदर एम को प्रॉपर ढंग से हमने वेलक्रो से सेट कर दिया है। अभी इसका आउटपुट सुनते हैं कि आखिर आउटपुट क्या आता है।
ਲੈਂਬੋ ਟਰੱਕ ਵਿੱਚ ਗੇੜੀ ਸਿੱਧੀ ਹਾਲੀਵੁੱਡ। ਨਾ ਰਾਤਾਂ ਰੰਗੀਨ, ਚੋਬਰ ਸ਼ਕੀਨ, ਕੱਪਾਂ ਚ ਲੀਨ, ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਮੀਨ, ਕਈ ਨਾਰਾਂ ਦੇ ਮੈਸੇਜ ਛੱਡੇ ਕਸੀਨਾ। ਦਾਰੂ ਚ ਕਰਦੇ ਡਰਾਉਣ ਮੁੰਡੇ, ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ। ਆਓ ਦੇਸੀ ਜੇ ਗੀਤਾ ਟਰੈਪ ਵੀ ਬੀਟਾ, ਸਿਰ ਕੱਢ ਕੱਢ ਦੇ ਸਪੀਕਰਾਂ 'ਚ ਵੱਜਦੇ ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ, ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ।
इसे कहते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका। भाई मुझे तो काफ़ी इसका आउटपुट तगड़ा लगा, अच्छा लगा। ऐसा नहीं कि कहीं से साउंड फट रहा है। इस टाइम मेरी कार के अंदर 6 स्पीकर, एक ऑल इन वन हमारा बेस ट्यूब और 2 ट्यूटर्स हैं, तो काफ़ी एक अच्छा लोड उठाया है और एक काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स हमारा डिजिटल इसका amplifier का लगा है। और आपको नीड है तो आप भी ऑडियो बैंक के अंदर जा सकते हैं अपनी कार के अंदर। सबसे अच्छी बात बताऊं क्या लगती है, कपलर टू कपलर आपको इसकी वायरिंग मिल जाती है।
क्या
वायरिंग आपकी कटेगी नहीं, कंपनी से आपकी कार की वारंटी रहने वाली है वायरिंग की, तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। और अदरवाइज इतना छोटा एम्प है, आप कहीं भी फिट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने एंड्रॉयड के बैक साइड लगाना, जैसे अपनी कार में मैंने लगाया, तो आप वहाँ पे भी काफ़ी आसानी से लगा सकते हैं। तो धीरज भाई बात कर लेते हैं मैक्सिमम क्या इनका रेंज चालू होने वाला है amplifier का।
इसका सर प्राइस रहने वाला है 6000 rupees and 1 year brand warranty.
okay Okay, एक साल की आपको ब्रांड की वारंटी मिल जाती है। कुछ आपको इसका यहाँ से देखें फर्स्ट लुक आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आता है तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। धीरे भाई एक बार वीडियो में अपना नंबर बता दो, मान लो अगर किसी को क्वायरी है, किसी को नीड है अदर कोई भी कार एसेसरी की, तो आप धीरज भाई को कॉल करें, Bansidhar car accessory, Dwarka, Ramphal Chowk. Number बताएं भैया प्लीज।
9958285175।
तो दोस्तों व्लॉग को एंड का टाइम आ चुका है, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आती है ना, तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और भाई ये मुझे काफी अच्छा लगा है Digital Amplifier ऑडियो बैंक की ओर से। सो गाइस व्लॉग को एंड करते हैं गाइस, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं Desi Chora Delhi का यूट्यूब चैनल। तब तक के लिए साइन ऑफ, अपना बूम, राम राम।